आपने देश और दुनिया में भाउट सारे म्यूजियम देखे होंगे लेकिन एक ऐसा म्यूजियम जो बस में बनाया गया है और देश के कोने कोने में पहुंच रहा है आप अपने टीवी सक्रीन पर जो यह तस्वीर देख रहे हैं एक बस है और इसमें बना हुआ है जो बच्चों को खास पसंद आ रहा है जो इसे देख कर अथा मैसूस कर रहे हैं चत्रपती शिवाजी महाराज बस के अंदर हमने बस्तु संद्रहाले के कुछ हाइलाइट्स अब्जेक्ट रहे है जो बस्तु संद्रहाले के कलेक्शिं के बारे में और जानकारी दे पाते हैं और यह जो अब्जेक्ट के पारे में भी काफी जानकारी देते हैं यह बस हम अलग-अलग स्टेट्स में अलग-अलग स्कूल्स में देखे जाते हैं ताकि जो बच्चे जो लोग उनकी अब तक ना पहुँच पाए उनका था मूजियम होँचा इस संग्रहलक की विशेष्टा यह है कि वस में बनाया बया है तो देश भग के विधिन सथानों पर पहुँच जाता है और इसमें सजाई गई वस्तुएं काफी आकरशन भी बनाये हुए हैं लोग यहां आते हैं और देखकर बहुत खुश होते हैं वस्तुएं ओरिजिनल भी यहां पर मौजूद हैं और इस संग्रहलक को 2015 में बस के रूप में देश भर में दिखाया जा रहा है और धविश्टा में इस पर और की अच्छी योजना है चाहिए और इसके अंदर जो है और व्यवस्ता अच्छी करनी चाहिए ताकि लोगों का जो है इंडियन बच्चा को जानने का उनका जो है वह बढ़ा वह बढ़ाद की इस सपेशल बस को देश भर के विधिन स्कूलों में शिक्षा घ्रहन करने वाले बच्चों को भी वही स्कूल में ही ले जाकर दिखाया जाता है और इसमें सजी हुई वस्तुए धातू करंसी के अतिरिक विभिन पक्षियों का भी रूफ दिखाया गया है शंतर पती सवाजी का खास तोर से भवन भी परदर्शित किया गया है मैं चुमा है हम से संगेस म्यूजियम में काम करते हैं इस प्रोग्राम के अंडर से यह शुरू हुआ प्रोग्राम और यह अलग-अलग स्कूल्स में जाके बच्चों को अलग-अलग एक्जिबीशन दिखाते हैं और उस एक्जिबीशन में रखे हुए आप्जिक्स और डिपेक्स दिखाते हैं बच्चों की तिंचस भी बढ़े और वो नियूजियम तक आने की सोच पाए इसी से यह प्र प्रोग्राम चला ते इस चलते खिरते शंग्रहल्य को देखेंगे आपको अनोखा जरूद मैसूस होगा क्योंकि शंग्रहल्य बस सभैंच चल कर आपके पास आई है और इसमें सजाई गई वस्तुएं ताफी रोचक और अप्सा मैसूस भी कराती हैं क्योंकि रोचक जानक मुंबल के शिवाजी मुजियम दवारा संचालिक की जा रही है और यह बच्चो के लिए काफी आकर्षन भी बन रही है राजेश खत्री नहीं दिल्ली